चलिए हो गया शुरू करते हैं नमस्कार साथियों मैं राज कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं प्रिये बच्चों आपको मालूम है पता है कि कख्षा नो की अंसी आरेटी गडित में एक्सरसाइज 1.5 आज हम लोग पढ़ेंगे 1.3 इसकी पिछली कलास जो चली थी फ्र साइंस की कलास शुरू हो रही 15 जुलाई सुबह साथ बज़े से साइंस की कलास शुरू हो रही सभी बच्चे जरूर आना ठीक है बच्चों और एक्सरसाइज 1.4 में जो आवर्धन वाला है वो चैप्टर अगर यहाँ पर हम करवाएंगे तो तुम्हें समझ में नहीं आएगा उसके लिए पटरी परकार से हमें दिखाना होगा कापी पैन में आपको दिखा देंगे उसे देख लेना ठीक है तो इसलिए 1.4 चैप्टर हम यहाँ पर नहीं पढ़ा रहे हैं 1.5 चैप्टर है वहाँ से हम सुरू कर रहे हैं ठीक है मेरी बात समझ गए 1.4 में केवल दो कोईश्चन है बस दो से जादा नहीं है तो बच्चों बताना है कि यह रेफनल नंबर है या नहीं आप जड़ा सोचो रेफनल नंबर कहता है कि वो नंबर जो पी अपान क्यू के फार्म का होता है वो रेफनल नंबर होता है तो भाईया इसमें तो अंडर रूट लगा है और हमने जब रेफनल नंबर इसका इंट्रोडक्शन पढ़ाया था तो आपको बताया था कि वो नंबर पी अपान क्यू के रूप का होगी जो वही रेफनल नंबर होगी ऐसा नहीं कि अगर किसी में अंडर रूट लगा है तो वो रेफनल नहीं होगी बच्चा वो भी रेफनल नंबर होगी रूट लगा है तब भी लेकिन उसका वर्गमूल अगर पूरा-पूरा निकल जाये तब नहीं तो नहीं होगी पताना नहीं है क्योंकि कांसेट तो मैं बताया ही हूं कि अपर मिये कैसे होता तुमें सब कुछ मालूम है अब अगर पीछे की 6 कलास जो हो वो कुछ ऐसा है 3 प्लस अंडरूट 23 क्या है 23 और माइनस का अंडरूट 23 यह इतना है और इसको क्या करने को बोल रहा है वो भी समझो तुम यह यह इतना है और माइनस का अंडरूट 23 इसमें देखो जब कोश्टा खुलेगा तो यह कट जाएगा या घट जाएगा जो भी तुम समझो फाइनल में 3 आएगा तो यह परमिये संख्या आएगा क्या आएगा बच्चो यह परमिये संख्या आएगा अगर उपर हम देखें तो यह तो अपरमिये था उपर question जो दिख रहा था वो तो इरेफनल नंबर के रूप में दिख रहा था लेकिन अगर उसे simplify किया जा सकता है तो वो हम करते हैं तब decide करते हैं कि यह परमिये है या नहीं है परीतिव इस कर्मा आपका कमेंट आ रहा है ठीक है आपका कमेंट आ रहा है कोई problem नहीं है किराग पटिदार ठीक है आपका कमेंट आ रहा है बहुत अच्छे बच्चे बेरी गुड बेरी गुड बेरी गुड ठीक है चलो भाई चलो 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 थोड़ा से रुक जाओ देखो यह कॉल भी करते रहते हैं इसी में अभी अभी कुछ बच्चे जुआइन भी कर रहे हैं एप्लिकेशन वाली कलास वह भी डंडा करें इसी में हिमानसु बर्मा रभी राज बिट्टू कुमार चलो ठीक है तो यह क्या हो गया पर्मिय अपर्मिय दो हो गये अब इसका बच्चों जो तीसरा पार्ट है वो क्या कहता है वो भी देख लो यहीं पर इसमें का थर्ड पार्ट है इसको तुम बताओगे सभी चलो यह बहुत आ नहीं आर लिखो बच्चा आर मिन्स रेशनल अगर ए रेशनल है मंतलब अपर्मिय है तो आई लिखो पताओ आर होगा कि आई होगा कि दुर्गेश चहार मनु राजपूत समीक्छा बिजय संकर प्रियंका मोहित मिश्रा तुमित प्रांजल अंसिका आजाद अली मिश्टर फर्फेक्ट वावाई नाम तो बड़ा सुन्दर है तुमारा रूची यह को सब आर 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 बोल रहे हैं यार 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 मतलब सही बोल रहे हो तुम लोग हाँ ठीक है बहुत अच्छे बिच्चे बेरी गोड बेरी गोड बेरी गोड एकदम धुआ धुआ कर दे रहे हो तुम लोग टाप करने से तुम्हें कोई रोक नहीं पाएगा कोई तूफान नहीं रोक सकता है चलो यह ऐसे दिखने में तो इसका थोबडा जो है इरेफनल दिख रहा है लेकिन अभी काटे च्छाटेंगे ना सफाई करेंगे खूंद खूंद के ना तो यह रेफनल बन जाएगा वैसे जैसे कोई आदमी चोर है और एक बार वह चोरी किया और उसके बाद उसकी अच्छे से सेवा हुई खुंदाई हुई तो वह सुधर जाए तो उसको क्या बोलेंगे पदलाव हो गया ना उसमें तो वैसे इसमें क्या है अभी यह क्या है यह रेफनल है लेकिन इसके हम खुंदाई तोड़ाई करेंगे तो यह दोनों कट मर जाएंगे आपस में दो बचेगा जो कि क्या है रेफनल नंबर है यह जैसे है यह रेफनल नहीं है बच्चा यह तो यह रेफनल है लेकिन जब हल होगा यह कंपलीट सिंप्लिफाई होगा तो तो आएगा और जो तू है वो क्या है वह रेफनल नंबर मजा आ रही ना देखो सोना नहीं कोई सोगे ना तो मार भी पढ़ती है बखुत मार पढ़ती जानलो इसलिए थोड़ा थोड़ा हसाते भी रहते हैं कि सो नहीं तो पता है जब स्कूल में पढ़ाते थे ना आगे पढ़ाते थे ना पीछे बच्चे आराम से बहुत मस्त सो जेते जिनको नहीं पढ़ना दे नहीं पढ़ना रहता था मतलब पर राइब साम को साम को साथ से रात के आढ़ में क्लास का टाइब तो यह आपका हो गया, आप समझ गहेें, अभी इसमें कोई और भी बचा हैve, पताओ जल्दी से ए ए लिखे कमेंट करो, डबल ए के साथ में, मिल रहा है क्या किताब, किताब में मिल रहा ना कुश्चन, देखो बच्चा, बहुत से बच्चों का कुश्चन होता है, मेरी किताब में ने मिल रहा है, गुरू जी मुझे यह फलानी परकासन पढ़ा दो, ढमा का पढ़ा दो, तुम किसी भी किताब से पढ़ोगे, सब आएगा, अब भाईया, रेफनल, रेफनल, कोई दूसरी किताब में कोई दूसरा नियम नहीं है, नियम सब में वही है, तुम सिर्फ नियम सीखो, संख्या के पीछे ना पढ़ो, समझ रहो ना, जैसे तुम को दिया जाए एक आम, अ साथ सहरी, पीला, खर्रा, करिसा भी, तुम जान जाओगे आमी है न, समझ रहो ना, तो वैसे तुम किवाल समझ जाओ बस एक बार समझ जाओ, उसके बाद किसी भी तरह का कुश्चन आएगा, सब कर लोगे, तो किताब की पीछे मत पढ़ो, हमारे तो किताब में नहीं है, यह कुश्चन में तो कुछ आओ रहे, वो में तो कुछ आओ रहे, एक का करोगे न, जिन्दगी भर करते रहोगे, कुछ नहीं होने वाला, सिर्फ सीख हो, सिर्फ सीख जाओ बस, कुता देखे हो न, तुम कुता पहिचान लो बस, कि हाँ एक कुता के पूँच होती है, कान होता है और समझ रहे हो कैसे कैसे होता है उसके बाद तुम कुछी भी प्रकार का cement देख जाओ फलानै का प्रोसी का गां में ज correlation में जंगली सर जां जाओग यह इसे ही होता है तो ऐसी होता है थो यह कण ड़फे जांगे बढ़ें आप समझ गये ना ही जो बोलना चाहते थे चलो बच्चा तो ये बता इसका जो चौथा पार्ट है वन अपार अंडर रूट दो ये रेशनल है कि एरेशनल है ये रेशनल है कि एरेशनल है बच्चा मैंने तुम्हें बताया था कि जो नंबर पी अपान क्यू के फार्म का होता है वो क्या होता रेफनल होता है आप कहो गरू जी ये प्येपान क्यू का फार्म कौन सी नहीं कहानी है देखो ये मैं बहुत अच्छे से बताया हूँ अगर तुम पढ़े हो तब ये जो नंबर दिया है न ये क्या है इसको तुम्हें बताना है अगर मैं इसके नीचे एक ठी और लिख दूँ ये भी इसको भी तुम्हें बताना है देखो यहां पर समझो यहां पर समझो बच्चा अगर इसको तुम सलूसन करो आगे हल करो कुछ भी करो तो इसमें कोई बदला नहीं होने वाला है क्योंकि यह क्या है ही करना है जानते हो जिसे बैसारम बोलते हैं काव में सुने हो कि नहीं जो कोई बहुत गंदा काम करता हो गलत काम करता हो उसे बार बार रोका जाए बार बार समझाया जाए घरवाले कहते हैं बैसारम है ही करना है इसको कुछ भी करो यह उतना ही आएगा इसका वर्गमूल करोगे जो भी चिन्न लगा है कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा यह फाइनल में उतना ही आएगा तो यह ड़ज नाट इक्वल पी अपान क्यूग यह सुधरने वाला नहीं है कहता कि हम नहीं सुधरेंगे और यह यह कहता नहीं है बहुत सीधा साधा है सुधर सा हमारा जब वर्गमूल करोगे तम दो हो जाएंगे इस तरह से यह सुधर जाता है तो यह पी अपान क्यूग के बराबर हो जाता है तो इसलिए क्या है ये पर्मिय संख्या है ये रेफनल नंबर है बच्चा लेकिन ये रेफनल नंबर है क्योंकि ये नहीं सुधर रहा है सुधरने का मतलब यहाँ पर उसका वर्गमूल नहीं होगा तो का मतलब होगा तो है लेकिन वो एक पूर्ड संख्या नहीं आएगी दसमलों में आएगी इसलिए वो क्या है रिफनल नंबर नहीं है समझ रहे हो दूसरे सब्दों में बात करें आप लोगों ने देखा होगा जब होली आता है तो लोग बच्चे मुखोटा लगा-लगा के रंग खेलते हैं माननीय परदान मंत्री जी का मुखोटा देखे हो ना इस वैसे यह क्या है यह भी एक परकार से क्या इनके उपर टोपी लगी है है अंडरूर्ट मतलब क्या टोपी मुखोटा लगा है इनका मुखोटा निकालोगे तो क्या है इसा कि अगर समझ जाओगे ना एक बार बच्चा एक वार تم हैं उसके बाद थिर तुम्हें कोई रो यह हो गया एक्ठी आउर बच्चा है बड़ाई खतरनाक है एमें एक्ठी है इद्दूई पाई अभी बच्चे यह बताओ यह क्या है यह परमिय है कि अपरमिय है पढ़ाई कर लो तुम्हारा साधी भी आभी हो जाएगा अभी यहां पर कोई टेंशन ना लो तुम पहले से बदनाम है और उसके साथ में एक्ठी और जूड़ा है तुम्हें मालूम है अगर कोई लड़का एक बहुत ही गंदा टाइप का हो बरबाद टाइप का हो और है उसको सुधार लेगा ऐसा बहुत कम चांस है कि व्यगड़ा हुआ ना वो तुम्हें जिकते दो लोग एक कि तो हुए तो फारइनल में जो बनेगा ना वह ए रेफनल नंबर बनेंगा चयूंब क्यों कि क्यों इसका來id क्यों कि इसका दो नोचिते हैं नोट कर लो ले लो प स्क्रिसार्ट लेलो अबत कमेंट आ रहा है तुम्हारा अनुराग जी है ये बहुत अच्छे बच्चे बेरी गुड्ट बच्चे बेरी गुड्ट इरेफिनल नमबर होगा पूरा कंफरम है यही हमारे पास में चलो थो आपका यह खतम हो गया काılan car पड़ी पक बच्चा ठीक है तुम्हारा कमेंट आ रहा है अब तुम ठीक हो अच्छा हो चलो साही हो तो यह आपका हो गया पहला कुश्चन खतम हो गया बोलो भखवान की जै एकसर साइज 1.5 का पहला कुश्चन का पांचों पार्ट खतम हो गया इक वाद बताओ किसको किसको समझ में आया इसलिए मैं ऐसा बोलता सुन्दर सुन्दर इसलिए मैं ऐसा बोलता हूं थोड़ा मजाक में तो कलास को तुम फटा-फट सेयर करके आओ कि अभी कलास चल रही आप 8 बज़े कॉल करिए ठीक है कामी को दे दिया करो पढ़ाते टाइम में जिससे बच्चों को थोड़ा सा खुसी मिले हम चाहते हैं कि आप लोग खुस रहो मतलब संतुष्ट रहो पूरी तरह से इतने भी बच्चे है सभी फटा-फट कलास को लाइक करें तुरंत देर ना करें आकास कुमार तुरंत कलास को शेयर करो फटा-फट और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना वह सब्सक्राइब बिलकुल फ्री होता रेड कलर में जो लिखा होता है कुछ कि हमारे घर पैसा मांगने आ जाएंगे ट्रालिम भरने नहीं पैसा मांगने नहीं आएंगे तुम्हारे घर सब्सक्राइब कर लो कोई पैसा नहीं पढ़ता है कोई पैसा नहीं लागेगा फिर ही है ठीक है रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा होता है उसको कर लोगे तो क का इसके नोटिफ्टेशन डेली मिलेगा दूसरा प्राशन पर चलो इ है दूसरा प्रसुपे चलो बच्चा इक्सरसाइज 1.5 का कुश्चन नमबर दूसरा क्या है वेवर क्ये रहा है कि निम्नलिखित बन्जकों मेंसे परकतेक बन्जक को शरल की जिए जो बच्चे NCRT किताब लिए हैं परस्ना वली 1.5 एक्सरसाइज 1.5 कोईशन नंबर सीकेंड देखें ठीक है मैं जो पढ़ रहा हूं सुन लो नहीं किताब लिए हो तो लिख लो काँपी में बस निमनलिकित बेंजकों में से परतेक को परतेक बेंजक को सरल कीजिए च दूसर का जो बेंजक है इसकी बेंजकिया जो है उका है वो कह रही कि टू प्लस अंडरूट टू इनको सरल करेंगे तो क्या कर सकते हैं आप जड़ा सोचो इसमें कोई उपाय है भाईया कोई उपाय है इसमें सरल करने का मिस्टर निकुल प्रियंका आरा समझ में कुछ लो डिलों के कम हो जातें का और अगे कैसे है मैं और हम अगर तुम हो जाती नहीं के पूंग यादी नहीं आरा तुम लोग बताना चलो इसको क्या करेंगे अपस में multiple करेंगे भाई या गुड़ा करेंगे तो गुड़ा कर लो तीन का गुड़ा पहले इन दोनों में करो फिर रूड तीन का गुड़ा इन दोनों में करो कोई इनका उत्तर बताए फटापड चलो जल्दी करो बच्चे चलो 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 भाई अंस यादो ठीक है बच्चे बेरी गूड बेरी गूड इस्क्रीन साड लेलो कुश्चन का अगर आपको नहीं दिखरा के लियर तो अगर दिखरा है तो फिर आख बंद करके देखो नहीं प्लस है तो प्लस लगा दो तीन का गुड़ा अंडर रूड दो में करो गे भहिया तो ये इतना घटेगा उसमे कुछ जूड़े गटेगा और बताऊ कुछ होगा का इसमें कोई उपाए आकास कुमार एंड बर्धर बच्चा क्या कह रहे हो वही क्या ले रहे हो क्या दे रहे वां पड़ तो अच्छी बात है नहीं तो लेते देते ही कि ना बच्चे किताब के उत्तर मिलाएंगे उनको यहां पर पुरानी किताबों में कोई चिन नहीं मिलेगा तो ऐसा नहीं ये कि वहां पर कोई चिन है नहीं कि तनी देवल आपका नाम देखके मुझे कुछ और याद आ रहा था आप समझे रहे हो ना चलो ठीक है वो तो सनी देवल निकले तुम ठीक है चलो हो गया अगला देखो इसका सिकेंड पार्ट सिकेंड पार्ट तीन प्लस अंडर रूट तीन त्री प्लस अंडर रूट त्री और थ्री माइनस अंडर रूट थ्री देखो भाईया इनको हल करना है कितना आएगा जरा सोचो जल्दी से सभी बच्चे बताओ दीख्छा सर्मा ए बच्चा सुनो मर जाता तू पहले इकाय को दिमाग खराब कर दिया एक मिनट रुख जब आई डिश्चार्ज हो गया चिल्दा आ रहा है इसको भी थोड़ा सा ठंडा करना पड़ेगा पर यह चार्जिंग इसका जो है ना लो हो जाता है जादा देर नहीं चलता है बेचारा बहुत लोड पड़ता इस पे मने मन गरी आता है इतना कुछ लाके जोड़ दिया है बैटरी भी नहीं चार्ज कर रहा है चलो बताने वाले क्या थे बहुत ही अच्छे से लेकिन यह लेटाप डिस्चार्ज हो गया तो 15 जुलाई से सुबह साथ बज़े साइंस की कलास होने वाली है बड़ी मज़दार कलास होगी साइंस की पूरा प्रेक्टिकल ही बताएंगे आपको अपने गाउं दियात में तुम प्रेक्टिकल करना हम यहां पर पढ़ाएंगे ठीक है स साइंस में प्रेक्टिकल होता जानते हो ना चलो है तो यहां पर समझो कुष्टन लिख लिए सभी फटाफट देखो जैसे मैं लिखूं ऐसे लिख लिया करो मैं अपना वीडियो कुद देखता रहता हूं इसमें इसी वजह से ना क्या होता है ना जब कुछ गडबड होता कि छलो भी फटाफड चलो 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 आप देखो समझो में बताता हूं आप को इधर साइठ हाँ जी अभी कलास चल रही बताईए अभी जो भी जानना है आप दिन में कॉल करिए ठीक है डास बज़े से चार बज़े की बीच सब बताया जाएगा नहीं तो आप मैसेज करिए टेक्स मैसेज करके रखा है सारी इंक्वाइरी इनको राते में सूझती है और आज मैं这ी क्लास का फोन में चोटी तो फोटी जगा वह तो हिद पंकज रंकज अब बिनोद की जगा एक नया ट्रेंड आ गया सिनोद चलो तो बच्चा यह a plus b a minus b यह शूतर तो तुम पढ़े थे अपने बच्पन में आप तो जमानी में आ गया वह बच्पन में पढ़े थे ना पढ़े थे आगे जगा है नहीं है किदरे लिख देता हूं तो यह a का is square minus b का is square होता है बोलो यह होता है न को हमें अगर यह दिया है यह दिया है मतलब यह दिया है अगई बना सकते हैं इसकी सायता पर एक जगा पर बच्चा तीन रखोगे और बी की जगा पर रूट थीन रखोगे तो बहिए हो बाबु यह 9 होता है यह अंडरूट 9 होगा 9 का वर्गमूल 3 आएगा फाइनल में 6 आएगा कितना आएगा 6 कितना आएगा 6 लिकलो फटापट लिकलो फटापट छापलो तुम देर ना करो चलो किसी को कोई confusion है तो बता दो आजल कलास का टाइम है साम को 7 बजे से रात के 8 बजे के बीच में अगर पढ़ना चाहती हो तब कुमरम सेर्दिया अभी बच्चों को मालूम है कलास का टाइम साम को 7 बजे से रात के 8 बजे के बीच अब कब बंद हो जाए मेरा खोपड़ी जब सनक जा तब बंद हो जाए कोई निश्चित नहीं है लेकिन फिर भी आठट साथ पैतालिस के बाद है बंद होता है चापो चापो फटा फट चापो इसको ऐसे भी कर सकते हो मैंने समझाने के लिए ऐसे बताया है बाकि इसका ठीक है कोई दिक्कत नहीं है तुम ऐसे भी कर दोगे तो कोई गलत नहीं करेगा वाकि बहुत अच्छा नहीं लगाया हूं पता नहीं कहां से कुछ हैसे पैदा हो जाते हैं ना कि जो मुझे बहुत परिसान करते हैं मुझे मन करता है कि इनको मैं क्या करूँ इनको मैं कितना भी बता दूँ कि बच्चा रात में फोन ना किया करो थे बच्चा कहेंगे नहीं मैं राती में करूँगा तुम क्या करोगे मेरा इनके मन में है इसको आप लोग कर लोगे पहले बताओ कितने लोग कर लेंगे बहुत आसान है ना कर लोगे ना बहिए कर लोगे ना बताओ कर लोगे सभी अभी बच्चे कर लोगे ना चलो यार इसको बला कर रहा हूं एक को रुख जा एक सिकेंड मैं बला करके आते हूं कर दिये हैं कि इतना बार भी बोलो फिर फोन करेंगे फिर वीडियो काल करेंगे वीडियो काल से भी नहीं दिल भरेगा फिर आइडियो वाला फोन करेंगे करते रहेंगे इनके मावाप हिनको मोबाइल से देंगे लो बेटा लो लो मुझे तो परिसाने करेंगे वाप जो बचा उसको भी कर दो चलो सबी कर लोगे ना इसको कर लेना मैं नहीं बताऊंगा देखो क्या करना है मैं थोड़ा सा हिंड से बता देता हूँ A प्लस B इसी सूतर में खोलना बस मान रख देना आ जाएगा और हाँ कोई बहुत अच्छा मान नहीं आएगा मतलब कि 20, 25, 30, 50 ऐसे कुछ आएगा नहीं जो मान आएगा अंडरूट में ही मान आएगा इसको कर लेना तो बच्चों ऐसे इसमें का एक और भी है अगला पार्ट उसको भी तुम कर लोगे अंडरूट पांच माइनस अंडरूट दो अच्छा इमानदारी से बताओ इसका कितने लोग नहीं कर पाएंगे थोड़ा सा रुको मैं हटता हूँ चलो देखो अगर आप इसके पीछे की 6 कलास नहीं देखे हो न तो इस कलास का डिस्क्रेप्शन देखना उसमें आपको लिंक मिल सकती है उसमें से आप कर सकते हो उसमें आपको तरीका समझाया गया है मतलब जो पीछे कलासे हैं अगर उन्हें पढ़ लोगे तो नहीं तो आप चैनल पर जाओ वहाँ पर वीडियो मिल जाएंगे तो बच्चों इसका आधा पार्ट यह था यह पूरा कुश्चन है देखो इसमें भी हिंट से बता देता हूँ ए माइनस बी और ए प्लस बी अभी अभी जैसे मैंने उपर किया वैसे इसमें भी मान रखोगे यह भी हो जाएगा ठीक है बईया चलो इसको भी कर लेना अगला एक ठी बड़ा खतरनाक सवाल है भाई किताब लियो ना तो बच्चों अगला कुश्चन है आपका इक्सरसाइज 1.5 कलाफ 9th NCRT का कुश्चन नमबर 3 क्या कहता है ज़ा ध्यान से देखो सभी बच्चे मैं नहीं कर पाऊंगा अक्सिता ठाकूर तुम्हारा तो मुझे गल्स का नाम लग रहा है तुम कहरो कि मैं नहीं कर पाऊंगा कर लोगे भाई नहीं आएगा तो बताना चलो अच्या बता ऑई कि फिर को नोगा रहाई दूसरी कि कमेंट बंद हो जाता है इस पर फोन करने लगता है तो कि थोड़ा सा रुप जा यार कि क्या करूं इनका इनका कोई उपाई नहीं है इनका कोई उपाई नहीं करत्रा बेटा करत्रा तू चलो देखो इधर समझो यह बच्चा फर्मूला होता है लिख लो इसमें से अधिकान्स को यह सुत्रवय नहीं याद होगा मुझे पता है इसको लिखो जहां जहां पर अ है वहां अंडर रूट 5 रखो अब ए इसको ब्रेकाट ना लगाओ भी जहां जहां पर भी है अंडर रूट 2 रखो यह स्कॉयर ठीक है तो बच्चा का स्कुराइर love के रूट और दो एक काscope ब filtration मतलब रूट दो का स्कुरार को एक और इस्कुरार करे आ इस तू एक मतलब रूट पांच और बी पांच का मतलबрий पांच दो ज आपका हो जाएगा अंडर रूट दस तो भाया हो यह पूरा लिखों गदीटियल में और यह आपका वो जाएगा और यह दो अंडर रूट दस तो आपका सेबन प्लस टू अंडर रूट दस यह उत्तर आएगा बोलो इतना आ रहा है कि नहीं सभी बच्चे बताओ इतना आ रहा है चौथे का तीन आएगा सिवम कुछ वहाँ बता रहे हैं ठीक है बहुत अच्छे हो तुम तो एकदम सुन्दर सुन्दर बच्चे हो चलो चलो बच्चा छाप लो फटा फट अचै इसमें से कितने नए बच्चे हैं जो चैनल नहीं सब्सक्राइब करें भीया देखो चैनल सब्सक्राइब कर लो बैटा तो तुम्हारा कमेंड भी आने लगेगा बहुत से लोग kysपदल फिर दहीं तौलीं का कमेंट नहीं आ रहा sas भाई कहां गया लगा है तब भी थोड़ा सा रूख जाओ कैमरा में चार्जिंग में लगा देता हूँ अब निकल जा पूट भी गया है चार्ज होगा अब यह ठीक है चलें आगे कलास का टाइम हर दिन साम को साथ बजे से याद रखना साम को साथ बजे चलो इसको मिटा दिए ना लिख लिया करो जब मैं हटता हूँ इधर उधर पोलता हूँ बड़ बड़ाता हूँ यह नहीं कि अभी मैं तुम्हारी आरती उतारूंगा बेटा उतार लो उतार लो तो यह आपका हो गया तो बच्चों इसमें जो एक थी और बच रहा था उसको मैं नहीं बताऊंगा कभी नहीं बताऊंगा क्योंकि जैसे दूसरा था वैसे इसका चौथा पार्ट है अब तुम अगर उसको भी नहीं कर पाते हो तो मत पढ़ना पढ़ाईए छोड़ दो त इसमें कोई अंतर नहीं है तिर्फ उसमें थीन था इसमें पांच है बस इतना अंतर उसके बाद यह आपका खतम हो गया अब यहां पर समझो अब इकसर साइज जो 1.5 का क्विश्चन नंबर 3 है अब हम इसके बारे में बात करेंगे आप सभी किताब लिए हो तो पहले कुष्चन पढ़ो जलो क्विश्चन पढ़ो जो जो बच्चा किताब लिया है देखो मैं कुजिशन पढ़ता हूँ ध्यान से देखो इतने बच्चे NCRT बुक लिये हैं मतलब में NCRT उनके में एक दम अच्छे से मिल रहा होगा जिसके में नहीं मिल रहा हो भी सबर करें समझें उसके भी काम का है उसके भी किताब में है आगे पीछे है बस समझो कहना कि आपको याद होगा कि पाई एक वृत्त की परिधी और उसके ब्यास के अनुपात से परिभासित किया जाता है मतलब ये कह रहा है कि आपको तो याद होगा कि पाई को वृत्त की परिधी और उसके अनुपात से परिभासित किया जाता है इनका ये कहने का मतलब है पाइटी बटा है आप तुम्हें यहां पर समझो यहां पर परिदी को यह सी माल ले रहें अनुपात को डी माल ले रहें तिक है आगे समझो कहानी क्या कहती है इक्सरसाइज 1.5, कुष्चान नमबर 3, रक्षानों के NCRT मैट्स बुक में देखो कुष्चन मैं पढ़ रहा हूँ, सुनो और मिलाओ, समझो कह रहा है कि यहां इस तथे का अंतर विरोध करता हुआ परतीत होता है कि पाई एक अपर्मिय संख्या है मतलब कि यह इसका पालन नहीं कर रहा है कि पाई एक पर्मिय संख्या है जो यह कथन दिख रहा है, पी अपान क्यू के रूप में दिख रहा है तो इसके हिसाब से तो पाई एक पर्मिय संख्या हो जाएगी यह कह रहा है कि भाई अगर पाई बराबर इस तरह से होता है तब तो यह पाई एक परमिय संख्या है आगे कह रहा है कि इस अंतर बिरोध का निवारण पुसरी निराकरण आप किस परकार करेंगे यानि कि आप किस तरह से ये सिद्ध करेंगे कि ऐसी स्थिती में होते हुए भी पाई एक परिमिय संख्या नहीं है एक अपरिमिय संख्या है आप इसका निवारन कैसे करेंगे बसे जहां तक उमीद है ये कुश्चन एक्जाम में नहीं आएगा क्योंकि ये बड़ा बवाली कुश्चन है ऐसा बवाली कुश्चन कोई टीचर नहीं देगा आप लोगों को लेकिन हमारा फर्ज है आपको बताना और आपका फर्ज है पढ़ना और टीचर दे या ना दे उसकी इच्छा चलो समझो इसमें कुछ ज़्यादा करना है नहीं तो देखो बच्चों हम सब को पता है कि वो संख्या जो पी अपान क्यूके फार्म की होती है वो पर्मिय होती है नहीं रेफनल होती है लेकिन जो संख्या पी अपान क्यूके फार्म की नहीं होती वो एरेफनल होती है तो भाया ये भी पीव पान क्यूंके फार्म की है तो ये एरेफनल क्यूं है बच्चा देखो जब तुमको मैं शुरू में बताया था कि भाया हर एक गोड़ा पर बैठने वाला आदमी दुलाहा नहीं बन जाता है तो जितनी भी संख्या अंडरूट में लगी रहेगी वो सभी जरूरी नहीं कि पर्मिय होगी ये भी तो अपर्मिय हो सकती है जैसे ये देख लो तो इसमें क्या है देखो अब आप लिखोगे पहले ऐसे कहने से समझ में नहीं आएगा पहले लिखो अब कहानी लिखो अगर जो भी सीरेफली पढ़ रहे हो लिखो पीचे लिखो पाई बराबर सी अपांडी पाई बराबर सी अपांडी है पाई इक्वल सी अपांडी है तो हम कह सकते हैं तो हम कह सकते हैं C and D इस परकार है ऐसे ही कुछ होगा यार मैंने तो इसको समझा था हाँ C और D इस परकार है अगर C upon D का मान निकालेंगे तो terminating decimal आना चाहिए मतलब समझ रहो ना अगर हम कहें कि C upon D है तो हम कह सकते हैं कि C or D क्या है परमिये संख्या है इस परकार अगर C upon D का मान निकालें तो फिर terminating decimal expensant आना चाहिए मतलब समझ रहो तब अगर हम C upon D का मान निकालें तब जो इसका मान आएगा वो एक सांत दसमलों परसार होना चाहिए लीकिन वास्तों में तुम सोचो कि अगर sye pancigo jun चाहिए तो क्या कोई पूर्ण संख्या लेया ओगे क्या ता है को है कि ऐनिवनah एनिवन पूई बताए एगर sye pancigoval करोगे क्या 5 आ जाएगा 25 आ जाएगा 42 आ जाएगा 100 आ जाएगा 500 आ जाएगा ऐसा कुछ आएगा बोलो पूर्ड संख्या का मतलब तही हुआ ना बच्चा जीरो आ जाएगा इसको हल करो कि क्या 28 आ जाएगा क्या नहीं आएगा न ऐसी कोई पूर्ड संख्या आएगी ही नहीं लेकिन वास्तों में C अपांडी को जब हम हल करेंगे तो ये एक नान टर्मिनेटिंग डेसिमाल आएगा आताहा हम कह सकते हैं कि पाई इक्वल C अपांड क्योंकि ये बड़ा जंजटी कुश्चन है सीधा-फीधा हल करने वाला है नहीं तो ऐसा कुश्चन जो है वह एक्जाम में आने की कोई उमीद नहीं है तो ये आपका एक्सरसाइज 1.5 का तीन कुश्चन हो गया चौथा कुश्चन संख्या रेखा पर दिखाना है इसको तुम सभी लोग करना खोपड़ी पटक पटक के सब फ्री पढ़ाया जाएगा लेकिन तुम्हें काम करना होगा क्लास को लाइक करना होगा हर दिन और दो नहीं जानते हो तो आप यूट्यूब पर वीडियो सब्सक्राइब क्या है नाइंत में पढ़ते हो तुम सब जानते हो